हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel GK Prince academy में। आज हम लोग घटना चक्र के रेलवे ग्रुप डी का तीसरा Practice Set करने वाले हैं, जो कि दो Practice Set पहले भी हो चुके हैं। आज Practice Set का ये तीसरा भाग है। तो आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, मोहनजोदाड़ो कहाँ स्थित है? क्वेश्चन नंबर पहला है, मोहनजोदाड़ो कहाँ स्थित है? मोहनजोदाड़ो सिंधु सभ्यता का एक प्रमुख नगर था। यह सिंध प्रांत पाकिस्तान में, जो कि लरकाना जिले में स्थित है, और इसकी खोज सर्वप्रथम 1922 में राखल दास बनर्जी ने की थी। सिंध प्रांत, इसका आंसर बी सही होगा। आंसर बी सिंधु, 1922 में इसकी खोज राखल दास बनर्जी ने की थी। अगला क्वेश्चन है, शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था? शुंग वंश का अंतिम शासक देवभूत था। इसकी हत्या इसके सचिव वासुदेव द्वारा 75 ईसा पूर्व में कर दी गई थी। आंसर डी सही होगा। और इसकी हत्या 75 ईसा पूर्व कर दी गई थी। अगला क्वेश्चन है, किस सूफी संत की दरगाह अजमेर में स्थित है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती 1192 ईस्वी में मोहम्मद गौरी के साथ भारत आए थे और अजमेर में रहने लगे तथा चिश्ती संप्रदाय की नींव भारत में रखी। इसका आंसर सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या था? तात्या टोपे का वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था। इसका आंसर सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। वर्ष 1917 ईस्वी में 1917 ईस्वी में एनी बेसेंट को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में अध्यक्ष पद के लिए चुना गया और सरोजिनी नायडू कांग्रेस की प्रथम अध्यक्षता करने वाली भारतीय महिला हैं। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2021 में किसे नमामि गंगा कार्यक्रम के लिए शुभांकर घोषित किया गया है? 1 अक्टूबर 2021 को राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन की 37वीं कार्यकारी समिति की बैठक में चाचा चौधरी को नमामि गंगे कार्यक्रम का शुभांकर घोषित किया गया है। आंसर डी सही होगा, चाचा चौधरी। अगला क्वेश्चन है, सितंबर 2021 में केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी ने परशुराम कुंड की आधारशिला रखी। यह कुंड किस राज्य में स्थित है? 23 सितंबर 2021 को केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी ने अरुणाचल प्रदेश के लोहित जिले में स्थित परशुराम कुंड की आधारशिला रखी। आंसर बी सही होगा, अरुणाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, नवंबर 2021 में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला का 40वां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया?
14 से 27 नवंबर, 14 से 27 नवंबर 2021 के मध्य भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला IITF का 40वां संस्करण प्रगति मैदान नई दिल्ली में आयोजित हुआ है। इस मेले की थीम आत्मनिर्भर भारत थी। आंसर डी होगा, नई दिल्ली। अक्टूबर 2021 में संपन्न उबेर कप प्रतियोगिता का खिताब किस देश ने जीता? उबेर कप 2020 का खिताब चीन ने जापान को पराजित कर जीता था। आंसर बी सही होगा, चीन। अगला क्वेश्चन है, मई 2021 में LIC ने किस बैंक में अपनी हिस्सेदारी को 3.09% से बढ़ाकर 5.06% किया है? मई 2021 में LIC ने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में अपनी हिस्सेदारी को 3.099% से बढ़ाकर 5.06% किया है। आंसर डी सही होगा, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन बजट 2021-22 में केंद्र सरकार की आय का सबसे बड़ा स्रोत है? केंद्र सरकार का आय का सबसे बड़ा स्रोत वस्तु एवं सेवा कर है, जो कि 15% है। वस्तु एवं सेवा कर 15%। और इसके बाद आता है आयकर, जो कि 14% है। और निगम कर आता है 13%। केंद्रीय उत्पाद शुल्क आता है 8%। तो इसका आंसर सी सही होगा, वस्तु एवं सेवा कर। अगला क्वेश्चन है, हिंदुओं का तीर्थ स्थल सबरीमाला किस राज्य में स्थित है? सबरीमाला हिंदुओं का एक पवित्र तीर्थ स्थल है जो कि केरल में स्थित है। यह मंदिर भगवान अयप्पा को समर्पित है। आंसर बी सही होगा, केरल। ये भगवान अयप्पा को समर्पित है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही नहीं है? ऑप्शन ये पांचवी पंचवर्षीय योजना 1961 से 66, ये गलत है। पांचवी पंचवर्षीय योजना 1974 से 1979 तक, तो इसका आंसर ये गलत है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर कौन है? वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर शक्तिकांत दास हैं। आंसर बी सही होगा, शक्तिकांत दास। स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। आंसर डी सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, संविधान का कौन सा भाग लोक कल्याणकारी राज के विचार का उल्लेख करता है? संविधान का भाग 4 अनुच्छेद 36 से 51 समर्पित है, जो राज्य के नीति और निर्देशन का तत्व कहते हैं। आंसर सी होगा, भाग 4। निम्नलिखित में से कौन लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे? भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष जीवी मालवंकर जी हैं, जो कि ऑप्शन डी सही होगा। भारत की संसदीय प्रणाली कहाँ से ली गई है? भारत का संविधान संसदीय प्रणाली के आधार पर बनाया गया है या संसदीय प्रणाली ब्रिटिश से ली गई है। इसका आधार भारत सरकार अधिनियम 1935 है, 1935 जो कि ब्रिटेन से ली गई है। संविधान के किस अनुच्छेद में संसद को संविधान में संशोधन करने का अधिकार प्रदान किया गया है? संविधान के भाग 20 के अंतर्गत, भाग 20 के अंतर्गत अनुच्छेद 368 संसद को संविधान में संशोधन करने का अधिकार प्रदान करता है। आंसर बी सही होगा। ये था आज का Practice Set. वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।